तो दोस्तो आज के इस वीडियो में आप लोगों को वाटसप के एक ऐसे कमाल के अपडेट के बारे में बताने वाला हूँ जिसके बारे में आप लोग नहीं जानते होगे अगर आप डेली वाटसप यूज करते हो तो आपको ये अपडेट के बारे में पता होगा सबी लोग ये अपडेट का इंतजार कर रहे थे मैं खुद इस अपडेट का इंतजार कर रहा था क्योंकि इतना कमाल का अपडेट आये और आप लोगों को ना पता चाले ऐसा होई नहीं सकता है तो उसके लिए आप लोगों को क्या करना है ज़्यादा कुछ नहीं करना है इस वीडियो को like करना है और enter continue देखते रहना है बहुत ही कमाल का और नया features लाया है जो काफी लोग इंतजार कर रहे थे अगर आप किसी से personal chat करते हो night में रात में किसी से बाते करते हो तो ये वीडियो तो आप लोग के लिए बहुत ज़्याद करते हैं तो वीडियो को like कर दिया है तो चनल को subscribe करके all notification भी दबा दीजे ताकि जब नए वीडियो आये तो आप लोगों को notification मिले और आप सबसे पहले मेरी वीडियो देख सको बस इतना सा काम आप लोगों को कर देना है अब यहाँ पे जो WhatsApp का update आया है उसके बारे में आप लोगों को बता देता हूं जैसे कि अभी आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों में यहाँ पे WhatsApp चाली है और दोनों में online दिखा रहा है आप यहाँ पे दिखा रहा है अगर यहाँ से मैं चैटिंग भी दिखा रहा है प्लस यहाँ पे online भी दिखा रहा है तो यहाँ पे अगर अगर आप अपनी girlfriend से या friend से रात में बाते करते हो और आपके parents या family member कोई भी देख सकता है कि इतने रात को online है तो उससे अगर आप बचना चाहते हो तो उसके लिए आपको क्या करना है सबसे पहले आपको simply यहां से back जाना है back जाने के बाद आपको अपने यहां पर setting में open कर लेना है setting open करने के बाद simply account वाले option में जाना है जैसे ही आप account वाले option में जाओगे यहां से आपको privacy वाले option पे click करना है जैसे आप privacy वाले option पे click करोगे यहाँ पे आपको last scene करके एक option देखने को मिल जाता है जैसे last scene वाले option पे click करोगे यहाँ पे आप दिसक्तों यहाँ पे दिख जाता है आपको 4 options वहीं आपको नीचे एक नया option add होके आएगा अभी इस वाले number में add नहीं हुआ है यहीं पे आपको एक nobody करके यहाँ पे आपको एक नया option add करके देखने को मिल जाएगा अगर आप WhatsApp beta version यूज करते हो तो अगर आप beta version जोइन नहीं किये हो तो join हो जाएगे जैसे आप join होगे तो उसमें अच्छे अच्छे और नए नए features आपको देखने को मिल जाएगे फिर उसका यहाँ से आपको nobody पे click करना है जैसे ही आप nobody पे click करोगे अभी यहाँ पे आप दिसक्तों यहाँ पे online दिखा रहा है लेकिन जैसे ही यहाँ पे जो update आया है तो profile पे भी कर सकते हो तो यहाँ से nobody हमने कर दिया है अब यहाँ से जैसे कि अगर हम दूसरे यहाँ पे दूसरा कोई अगर हमें देखेगा ना तो यहाँ पे नहीं दिखेगा कि हम online है अगर आप nobody कर दिया हो ना तो दूसरे किसी को नहीं दिखेगा कि आप online हो बस जिससे आप बाते कर रहे हैँ उसे को ही दिखेगा कि आप online हो और बाकी लोगों को नहीं दिखेगा कि आप online भी हो तो यहां से मैं अगर chatting करता हूँ आप यहां पे जिसा तो मैं अगर chatting करता हूँ यहां से अगर यहां पे डाल रहो तो यहां पे आप जिसे तो इस वाले फोन के अंदर यहां पे typing दिखा रहा अभी भी तो जो अपडेट आया हुग है ना उस अपडेट के बाद ही ये typing भी नहीं दिखाएगा प्लस आप जो यहाँ पे online show कर रहा है वो online भी show नहीं होगा तो काफी अच्छा update है तो उसके लिए आपको क्या करना है simply यहाँ पे play store को open करना है play store को open करने के बाद आपको workshop beta यह वाला origin को आपको क्या करना है थैंक्स पर वोचिंग इस वीडियो बाई बाई एंड टेक केर